चलिए आज हम बनाते हैं बहुत ही टेस्टी रेसिपी बिहार की दाल पूड़ी। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ पम्मी, मेरी रसोई में आप सबका स्वागत है। ये मैंने ले लिया है एक कटोरी चने की दाल। अब हम इसे अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे। ये देखिए मैंने दाल को अच्छे से धो लिया है और जिस कटोरी से मैंने दाल लिया था उसी कटोरी से हम डाल देंगे इसमें दो कटोरी पानी। और इसे इसमें जो हम डाल देंगे वन टीस्पून हल्दी पाउडर और हाफ़ टी स्पून जो है नमक और इसे हम पाँच से छः सीटी आने तक उबलने देंगे। ये मैंने ले लिया है गेहूँ का आटा और वन टीस्पून अजवाइन, वन टीस्पून कलौंजी। इसे हम हाथों से क्रश करके डालेंगे और इसमें हम डाल देंगे हाफ़ टेबल स्पून नमक और मोइन के लिए इसमें हम डाल देंगे तीन से चार चम्मच ऑयल। आप इसमें चाहे तो घी भी डाल सकते हैं, मैंने इसमें ऑयल डाला है और इसे हल्के हाथों से ऐसे मिला देंगे। आप चाहे तो इसमें आधा आटा और आधा मैदा भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे आटे में बना रही हूँ। देखिए ऐसे करके मोयन हमारा मिक्स हो गया। अब हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के और इसका जो है आटे का एक सॉफ्ट डो लगाएंगे। जैसे हम रोटी और पूड़ियों का आटा लगाते हैं ना, वैसे ही करके हमें इसका आटा लगाना है। हमारा आटा तैयार हो गया है। चलिए अब हम स्टफिंग तैयार करते हैं। तो ये मैंने ले लिया है चार हरी मिर्च, एक गांठ लहसुन और इसमें डाल देंगे दो इंच अदरक का टुकड़ा और इसे हम जो है ना बारीक एकदम चॉप कर लेंगे। आप चाहे तो इसे जो है ना अच्छे से बारीक काट के भी डाल सकते हैं। तो मैंने, मुझे ये हल्का लगा तो मैंने ऐसे ही किया है। और इसी में हम डाल देंगे ये दो बड़े साइज़ का प्याज, इसे भी हम बारीक चॉप कर लेंगे। देखिए हमारा प्याज भी तैयार हो गया, अदरक लहसुन भी। तो चलिए हम आगे का प्रोसेस करते हैं। ये मैंने ले लिया है कढ़ाई में सरसों का तेल, इसमें डाल देंगे वन टीस्पून जीरा और ये हम इसमें डाल देंगे प्याज। और इसे हमें जो है ना गैस का फ्लेम लो रखना है और इसी में हम मसाले को तैयार करेंगे। देखिए ऐसे करके हमें, हमने प्याज को भून लिया, फिर हमने इसमें डाल दिया अदरक लहसुन और हरी मिर्च। हम इसे भी अच्छे से भून लेंगे। जब तक लहसुन का कच्चापन नहीं निकल जाता हम ऐसे चलाते हुए अच्छे से भुनेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे वन टीस्पून मिर्ची पाउडर, टू टीस्पून धनिया पाउडर और वन टीस्पून हल्दी पाउडर। हल्दी हमने पहले दाल में भी डाला था तो उसी हिसाब से हम इसमें डालेंगे। फिर हम इसमें इस दा, दाल को डाल देंगे और देखिए दाल में जो पानी था ना हमने पानी के साथ ही डाला है। और इसमें हम डाल देंगे हाफ टेबल स्पून नमक। नमक आप अपने हिसाब से डालिए क्योंकि दाल में भी पहले डाला था और आटे में भी नमक है। और इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून कलौंजी और हाफ टी स्पून अजवाइन। इसे चलाते हुए हम अच्छे से ड्राई होने तक भून लेंगे। अब चलिए हम आटे को अच्छे से फिर से हाथ से मसल के मिला लेंगे। फिर हम इसका छोटा छोटा सा लोई तोड़ते हैं। ये देखिए अब इसका कटोरी बना के हम इसमें स्टफिंग भरेंगे।
और स्टफिंग ज़्यादा मत भरिएगा, नहीं तो फिर जो है ना पूड़ियाँ वो तेल में फट जाएंगी। तो इसीलिए एक टेबल स्पून के करीब हमने इसमें स्टफिंग डाला है और ऐसे करके हमें इस अच्छे से इसे बंद करके और ऑयल लगा के हमें इसे बेलना है। हम अगर सूखा आटा लगा के बेलेंगे ना तो फिर जब हम इसे तलेंगे तो वो तेल पूरा ख़राब हो जाएगा। देखिए ये ऐसे करके हमें हल्के हाथों से पूड़ियों को ऐसे ही बेल लेना है। और ये मैंने कढ़ाई में ऑयल गर्म होने रख दिया था, तो ऑयल का टेम्परेचर मीडियम टू लो रखना है। ज़्यादा होगा ना तो फिर ऊपर से पूड़ियों में बबल्स आएंगे और अंदर से वो कच्ची रह जाएंगी। ऐसे अलट पलट करके हम पूड़ियों को तल लेंगे। फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो आप लोगों को पसंद आती है तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगती है।